दोस्तों नमस्कार, आज हम tulya bhinn निकालना सीखेंगे। हमारे पास दो भिन्न है, एक है तीन बटे पाँच और दूसरा है पाँच बटे ग्यारह। तो चलिए पहले तीन बटे पाँच का tulya bhinn निकालते हैं। तीन बटे पाँच का अंश है तीन और हर है पाँच। अब हमें इसका tulya bhinn निकालने के लिए क्या करेंगे, अंश में दो का गुणा करेंगे और हर में भी दो का गुणा करेंगे। यहाँ ध्यान रखेंगे रखेंगे दोस्तों कि अंश में जितना गुणा करेंगे उतना ही हर से भी गुणा करेंगे। तो यहाँ पर दो का गुणा करेंगे, चलिए तीन दूना छः बट्टे पाँच दूना दस। देखिए तीन बट्टे पाँच का tulya bhinn क्या निकल आया, छः बट्टा दस। दिखने में बड़ा लग रहा है लेकिन ये बराबर है क्योंकि उसका अनुपात बराबर बढ़ा है, ऊपर में भी दो गुना हुआ है अंश में और नीचे हर में भी दो गुना हुआ है। तो ये क्या है, तीन बटे पाँच का tulya bhinn छः बटे दस है। और अगला tulya bhinn निकालें, तीन गुणित तीन बटे पाँच अंश में गुणा करेंगे तीन से, हर में भी गुणा करेंगे तीन से। तो गुणा करने पर निकलेगा, देखिए हमें मिलेगा तीन तिया नौ बट्टे पाँच तिया पंद्रह। तो तीन बटे पाँच का tulya bhinn क्या निकल आया, नौ बटे पंद्रह। तो ये तीनों भिन्न बराबर है, तीन बटे पाँच के बराबर है छः बटे दस, छः बटे दस और ये तीन दोनों के बराबर है नौ बटे पंद्रह। ये तीनों भिन्न बराबर है माने तुल्य है। तो तीन बटे पाँच का tulya bhinn हमने निकालने सीखे। अब हम निकालेंगे पाँच बटे ग्यारह का tulya bhinn बराबर पाँच बटे ग्यारह में हमने अभी तक दो तीन का गुणा किया, चलिए हम इसमें आगे गुणा करते हैं, चार से गुणा करते हैं अंश में, तो हर में भी चार से गुणा करेंगे। तो पाँच चौके, यहाँ पर देखिए पाँच चौके हो गया बीस बटे ग्यारह चौके चौवालीस। तो हमारा पाँच बटे ग्यारह का tulya bhinn क्या आया, बीस बटे चौवालीस। अब अगला पाँच बटे ग्यारह में पाँच का गुणा करते हैं अंश और हर में, तो पाँच पच्चे पच्चीस पूरे के बट्टे ग्यारह पच्चे पचपन। तो दोस्तों पाँच बटे ग्यारह का दो tulya bhinn हमने निकाल लिया, एक है बीस बटे चौवालीस और दूसरा है पच्चीस बटे पचपन। तो पाँच बटे ग्यारह के बराबर ही दोनों भिन्न है। तो पाँच बटे ग्यारह का tulya bhinn हमने निकालना सीखा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।